आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दो स्टेटमेंट्स दे रखे हैं। स्टेटमेंट वन में लिख रखा है और पी टाइप semiconductor में जो नेट positive charge होता है, और स्टेटमेंट टू में लिखा है कि उसमें होल्स मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स होते हैं। हम जानते हैं कि जो हमारा पी टाइप semiconductor होता है वो इलेक्ट्रिकली क्या होता है, न्यूट्रल होता है, तो उसमें नेट positive charge नहीं होता, नेट positive charge नहीं होता। इसीलिए फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी क्या है, गलत है। स्टेटमेंट वन इज फॉल्स। अब आते हैं हम अपने सेकंड स्टेटमेंट की तरफ। तो जो पी टाइप semiconductor होता है उसमें हमारे मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स क्या होते हैं, होल्स। तो जो हमारा सेकंड स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है। इसका मतलब हमारा फर्स्ट फॉल्स है और स्टेटमेंट टू क्या है, ट्रू। अब हम अपने ऑप्शंस की तरफ देखते हैं। जो हमा-, हमें पहले ऑप्शन में दे रखा है कि स्टेटमेंट वन ट्रू है और स्टेटमेंट टू भी ट्रू है, तो ये गलत है। दूसरे में दे रखा है स्टेटमेंट वन ट्रू है और स्टेटमेंट टू भी ट्रू है, बट जो स्टेटमेंट टू है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है स्टेटमेंट वन का, तो ये भी गलत है क्योंकि हमारा स्टेटमेंट वन क्या है, फॉल्स। थर्ड ऑप्शन में हमें दे रखा है कि जो हमारा स्टेटमेंट वन है वो ट्रू है और स्टेटमेंट टू फॉल्स है। ये गलत है क्योंकि स्टेटमेंट वन भी हमें फॉल्स दे रखा है और हमारा स्टेटमेंट टू ट्रू है। फोर्थ वाले में हमें दिया है कि स्टेटमेंट वन फॉल्स है और स्टेटमेंट टू ट्रू है, तो ये हमारा सही है क्योंकि यही हमसे मैच कर रहा है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।